हेलो दोस्तों, Avi Mak Education में मैं अरविंद मकवाना आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखेंगे जनरल सायन्स के Most IMP 100 प्रश्न पार्ट 6। इससे पहले 500 क्वेश्चन जो है वो पार्ट 5 में अपलोड हो चुके हैं, यदि देखना बाकी हो तो वो भी देख लीजिएगा। आने वाले सभी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण प्रश्न रहेंगे, तो अच्छी तरह से वीडियो देखिए क्योंकि लास्ट में आपका टेस्ट भी लिया जाएगा। इसी वीडियो में से वहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो अच्छी तरह से वीडियो देख के आप उस टेस्ट में अच्छे मार्क्स ला सकते हैं। इसका PDF जो है वो भी आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा, कैसे मिलेगा वो भी मैं आपको लास्ट में बता दूंगा। आगे बढ़ते हैं। ट्रांसफार्मर का सिद्धांत किस पर आधारित है? विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर आधारित है। ट्रांसफार्मर क्या है? एसी वोल्टता को घटाने और बढ़ाने में प्रयुक्त होता है ट्रांसफार्मर। विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव सर्वप्रथम किसके द्वारा अवलोकित किया गया था? ओस्टेंड द्वारा। मुक्त रूप से लटकी चुंबकीय सुई का अक्ष भौगोलिक अक्ष के साथ कितना कोण बनाता है? 18 अंश का कोण जो है वो बनाता है। मुक्त रूप से निलंबित चुंबकीय सुई किस दिशा में टिकती है? उत्तर दक्षिण दिशा में टिकती है। ध्रुवों पर नमन कोण का मान कितना होता है? 90 अंश होता है। चुंबक चुंबकीय पदार्थों जैसे लोहा, निकेल, कोबाल्ट आदि को आकर्षित करते हैं, वे किसे प्रतिकर्षित भी करते हैं? प्रतिचुंबकीय पदार्थों को करते हैं। चुंबकीय कंपास की सुई किस ओर इंगित करती है? चुंबकीय उत्तर व चुंबकीय दक्षिण। विषुववृत्त रेखा पर नति कोण का मान क्या होता है? 0 अंश होता है। एक समान चुंबकीय क्षेत्र में बल रेखाएं होनी चाहिए एक दूसरे के समांतर। तावा क्या है? विद्युत अचुंबकीय है। चुंबकीय याम्योत्तर और भौगोलिक याम्योत्तर के बीच के कोण को क्या कहते हैं? चुंबकीय दिक्पात कहते हैं। एक स्वतंत्र रूप से लटका हुआ चुंबक सदैव ठहरता है उत्तर दक्षिण दिशा में। डायनेमो यानी विद्युत जनित्र के कार्य करने का सिद्धांत है विद्युत चुंबकीय प्रभाव। यदि किसी चुंबक का तीसरा ध्रुव हो तो तीसरा ध्रुव कहलाता है परिणामी ध्रुव।
पृथ्वी एक बहुत बड़ा चुंबक है, इसका चुंबकीय क्षेत्र किस दिशा में विस्तृत होता है? दक्षिण से उत्तर दिशा में। लोहा का क्यूरी ताप क्या होता है? 780 अंश सेल्सियस। चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक होता है गौस। यदि एक चुंबक को दो भागों में विभक्त कर दिया जाए तो दोनों भाग पृथक पृथक चुंबक बन जाते हैं। किसी चुंबक की आकर्षक शक्ति सबसे अधिक कहाँ होती है? दोनों किनारों पर। किसी चुंबक की आकर्षण शक्ति सबसे कम कहाँ होती है? मध्य में। स्थायी चुंबक किसके बनाए जाते हैं? इस्पात के। अस्थायी चुंबक किसके बनाए जाते हैं? नर्म लोहे के। किसी भी तल के लंबवत गुजरने वाली संपूर्ण चुंबकीय बल रेखाओं को क्या कहते हैं? चुंबकीय फ्लक्स कहते हैं। किसी चुंबक का अधिकतम चुंबकत्व कहाँ होता है? उसके ध्रुवों पर। चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक क्या होता है? एम्पियर प्रति मीटर, गौस और टेस्ला। एक स्थिर चुंबक हमेशा दर्शाती है उत्तर उत्तर तथा दक्षिण दक्षिण। फ्लक्स घनता और चुंबकीय क्षेत्र की क्षमता का अनुपात किसी माध्यम में होता है उसकी पारगम्यता। चुंबकीय सुई किस तरफ संकेत करती है? उत्तर की तरफ। टेप रिकॉर्डर की टेप किससे लेपित होती है? फेरोमैग्नेटिक चूर्ण से। स्टील को चुंबकित करना कठिन है, क्यों? उसकी अधिक धारण क्षमता के कारण। तांबा मुख्य रूप से विद्युत चालन के लिए प्रयोग किया जाता है क्योंकि इसकी विद्युत प्रतिरोधकता निम्न होती है। शुष्क सेल है प्राथमिक सेल। लोहे के ऊपर जिंक की परत चढ़ाने को क्या कहते हैं? गैल्वेनाइजेशन कहते हैं। विद्युत उपकरण में अर्थ का उपयोग होता है सुरक्षा के लिए। यदि किसी तार की त्रिज्या आधी कर दी जाए तो उसका प्रतिरोध 16 गुना हो जाएगा। शुष्क सेल यानी बैटरी में किनका विद्युत अपघट्यों के रूप में प्रयोग होता है? एमोनियम क्लोराइड और जिंक क्लोराइड का होता है। एक सामान्य शुष्क सेल में विद्युत अपघट्य होता है अमोनियम क्लोराइड।
किरचॉफ का धारा नियम आधारित है ऊर्जा संरक्षण पर। एक वोल्ट विभवांतर द्वारा त्वरित होने पर एक इलेक्ट्रॉन जितनी ऊर्जा प्राप्त करता है उसे कहते हैं एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट। जब साबुन का बुलबुला आवेशित किया जाता है तब यह फैलता है। डायनेमो एक मशीन है जिसका काम है यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करना। स्थिर विद्युत अवक्षेपित का प्रयोग किसे नियंत्रित करने के लिए किया जाता है? वायु प्रदूषक को। ट्रांसफार्मर किस किससे काम करता है? केवल प्रत्यावर्ती धारा से। प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में बदलता है दृष्टिकारी द्वारा। शुष्क सेल में जो ऊर्जा संग्रहित रहती है वह है रासायनिक ऊर्जा। ट्रांसफार्मर किससे काम करता है? केवल प्रत्यावर्ती धारा से। प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में बदला बदला जाता है दृष्टकारी द्वारा। शुष्क सेल में जो ऊर्जा संग्रहित रहती है वह है रासायनिक ऊर्जा। यदि किसी प्रारूपी पदार्थ का वैद्युत प्रतिरोध गिरकर शून्य हो जाता है तो उस पदार्थ को क्या कहते हैं? अतिचालक कहते हैं। यदि किसी प्रतिरोधक तार को लंबा किया जाए तो उसका प्रतिरोध बढ़ता है। विद्युत मरकरी लैंप में रहता है कम दाब पर पारा। विद्युत बल्ब का तंतु धारा प्रवाहित करने से चमकने लगता है, परंतु तंतु में धारा ले जाने वाले तार नहीं चमकते। इसका कारण है तंतु का प्रतिरोध तारों की अपेक्षा अधिक होता है। बिजली के पंखे की गति बदलने के लिए प्रयुक्त साधन है रेगुलेटर। प्रतिरोध का मात्रक है ओम। घरों में लगे पंखे, बल्ब आदि लगे होते हैं समानांतर क्रम से क्रम में। वस्तुओं का आवेशन किसके स्थानांतरण के फलस्वरूप होता है? इलेक्ट्रॉन।
आप कार में जा रहे हैं, यदि आसमान से बिजली गिरने वाली हो तो सुरक्षित रहने के लिए क्या करेंगे? कार की खिड़कियां बंद कर लेंगे। सामान्यतः प्रयोग में लाई जाने वाली प्रतिदीप्ति ट्यूबलाइट पर क्या अंकित होता है? 6500 के अंकित होता है। मानव शरीर के विद्युत प्रतिरोध के परिणाम की कोटि क्या है? 10 ओम। विद्युत उत्पन्न करने के लिए कौन सी धातु का उपयोग होता है? यूरेनियम का उपयोग होता है। जलते हुए विद्युत बल्ब के तंतु का ताप सामान्यतः होता है 3000 अंश सेल्सियस से 3500 अंश सेल्सियस। माइका क्या है? ऊष्मा और विद्युत दोनों का कुचालक है। एम्पियर क्या मापने की इकाई है? विद्युत धारा। एक कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का स्रोत है सौर बैटरी। विद्युत ऊर्जा को यांत्रिकी ऊर्जा में बदलने की युक्ति है विद्युत मोटर। रासायनिक ऊर्जा का विद्युत ऊर्जा में रूपांतरण होता है इलेक्ट्रोलिसिस द्वारा। प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में परिवर्तित करने वाली युक्ति को कहते हैं रेक्टिफायर। प्रतिदीप्ति नली में सर्वाधिक सामान्यतः प्रयोग होने वाली वस्तु क्या है? पारा बाष्प तथा ऑर्गन। पारा बाष्प तथा ऑर्गन। तीन पिन बिजली के प्लग में सबसे लंबी पिन को जोड़ना चाहिए आधार सिरे से। दो विद्युत आवेशों के बीच लगने वाले बल से संबंधित है कूलोम का नियम। ट्यूबलाइट में व्यय ऊर्जा का लगभग कितना भाग प्रकाश में प्रतिवर्तित होता है? 60 से 70 प्रतिशत। ट्रांसफार्मर प्रयुक्त होते हैं एसी वोल्टेज का उपचयन या अपचयन करने के लिए। समान आवेशों में क्या होता है? विकर्षण होता है। तड़ित चालक का आविष्कार किसने किया? बेंजामिन फ्रैंकलिन ने किया था। एक फ्यूज तार का उपयोग किसके लिए होता है? अत्यधिक धारा प्रवाह के समय विद्युत परिपथ को तोड़ने के लिए। 100 वोल्ट वाले एक विद्युत लैंप का एक दिन में 10 घंटे प्रयोग होता है। एक दिन में लैंप द्वारा कितनी यूनिट ऊर्जा प्रयुक्त होती है?
एक यूनिट होती है। तो आपको ये पता होना चाहिए कि एक यूनिट में कितने वोट होते हैं, तो हज़ार वोट होते हैं। कितने होते हैं? हज़ार वोट होते हैं। यहाँ पे क्या दिया गया? सौ और दस, तो यहाँ पे सौ इंटू दस आप करेंगे तो आपको मिलेंगे हज़ार। तो हज़ार वोट जलने पर कितना होगा? एक यूनिट होगा, ये आपको पता होना चाहिए। एक सौ वोट का बिजली का बल्ब दस घंटे जलता है तो पाँच रुपये प्रति यूनिट की दर से विद्युत खर्च कितना होगा? पाँच रुपये होगा, क्योंकि एक यूनिट ही जला है। यहाँ पे भी वही बात है, एक यूनिट जला है इसलिए पाँच रुपये होगा। तड़ित चालक किसके बनाए जाते हैं? तांबे के। किलोवाट घंटा किसकी इकाई है? विद्युत ऊर्जा की। बिजली के खपत का बिल किसके मापन पर आधारित होता है? वोल्टेज। घरेलू विद्युत उपकरणों में प्रयुक्त सुरक्षा फ्यूज तार उस धातु से बनी होती है जिसका गलनांक कम हो। फेराडे का नियम किससे संबंधित है? विद्युत अपघटन से। विद्युत फ्यूज में इस्तेमाल किया जाने वाला पदार्थ टीन और सीसा का एक मिश्र धातु होता है। इस मिश्र धातु में उच्च विशिष्ट प्रतिरोध एवं निम्न गलनांक होना चाहिए। बिजली सप्लाई के मेस में फ्यूज एक सुरक्षा उपकरण है, उपकरण के रूप में लगा हुआ होता है। बिजली के फ्यूज का गलनांक निम्न होता है। धातुएं विद्युत की सुचालक होती है क्योंकि उनमें मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं। अतिचालक का लक्षण है उच्च पारगम्यता। इलेक्ट्रिक करंट का यूनिट कौन सा है? एम्पियर है। आपस में जुड़ी दो आवेशित वस्तुओं के बीच विद्युत धारा नहीं बहती यदि वे होती है समान विभव पर। बिजली के बल्ब का फिलामेंट किस तत्व से बना होता है? टंगस्टन। बल्ब को तोड़ने पर तेज आवाज होती है क्योंकि बल्ब के अंदर निर्वात में वायु तेजी से प्रवेश करती है। बिजली के बल्ब से हवा पूरी तरह से क्यों निकाल दी जाती है? टंगस्टन तंतु के उपचयन को रोकने के लिए। एक विद्युत सर्किट में एक फ्यूज तार का उपयोग किया जाता है। सर्किट में प्रवाहित होने वाली अधिक विद्युत धारा को रोकने के लिए।
फ्यूज का सिद्धांत है विद्युत का ऊष्मीय प्रभाव। फ्यूज तार किससे बनती है? टीन और सीसा की मिश्र धातु से बनती है। अब आपकी टेस्ट, जो हमने वीडियो देखा उसी में से आपको यहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाएंगे जिनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं, जिससे मुझे पता चले कितने लोगों ने अच्छी तरह वीडियो देखा है और किन लोगों को इनके आंसर आते हैं। यदि आंसर नहीं आते हो तो फिर से आप वीडियो देख सकते हैं। तो पहले हम टेस्ट देखेंगे, उससे पहले यदि वीडियो पसंद आ रहा हो तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने सभी दोस्तों को वीडियो शेयर कीजिए। चैनल सब्सक्राइब करना बाकी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में दिए हुए बेल को प्रेस करें ताकि आने वाले जितने भी वीडियो है आप तुरंत ही देख पाए, आपको वेट नहीं करना पड़े। इसका PDF कैसे मिलेगा बताता हूँ, उससे पहले टेस्ट। टेस्ट में प्रथम प्रश्न है, चुंबकीय सुई किस तरह संकेत करती है? तो किस तरफ वो संकेत करती है? स्थायी चुंबक किसके बनाए जाते हैं? तड़ित चालक का आविष्कार किसने किया? और स्थायी चुंबक किसके बनाए जाते हैं? चारों क्वेश्चन के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं।